औद्योगिक क्षेत्र पीथमपुर के करीब पांच गांव के किसान धरने पर बैठे हुए हैं। किसानों की भूमि लॉजिस्टिक पार्क के लिए अधिग्रहित कर ली गई है। किसानों का आरोप है कि सरकार द्वारा उपजाऊ और महंगी जमीन को महज पचास रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से अधिग्रहण कर रही है, जबकि बाजार भाव छह हजार रुपए से ज्यादा है। पांच गांव के किसानों की कुल एक सौ पच्चीस हेक्टेयर भूमि को सरकार द्वारा अधिग्रहण किया जा रहा है। भूमि अधिग्रहण कानून के तहत किसानों की सहमति लेना आवश्यक होती है, लेकिन यहाँ किसानों का कहना है कि उनसे किसी प्रकार की सहमति नहीं ली गई है, जिसके चलते इस भूमि अधिग्रहण का पुरजोर विरोध किया है और आने वाले विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करने की चेतावनी भी दी है। किसानों का कहना है कि सरकार पचास रुपये स्क्वायर फीट का मुआवजा दे रही है, जबकि बाजार भाव छह हजार से सात हजार रुपये प्रति स्क्वायर फीट के रेट है।
मुआवजा नहीं तो जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद, किसान एकता जिंदाबाद। मुआवजा नहीं, मुआवजा नहीं, मुआवजा नहीं, जाएंगे, जान देंगे। बोलो बोलो। हम हमारा हक मांगते हैं, हम हमारा हक मांगते हैं। जवान।
चुनाव का पूर्ण बहिष्कार,
पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार,
चुनाव का पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार,
पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार। धीरे आराम से गोपाल, पाछे चलो।
चुनाव का पूर्ण बहिष्कार,
पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार,
चुनाव का पूर्ण बहिष्कार,
पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार,
चुनाव का पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार,
पूर्ण बहिष्कार, पूर्ण बहिष्कार। किसान एकता।
सरकार जो है एक तरफा कार्रवाई करके किसानों की जमीन छीनना चाहती है। हमारे लगभग एक सौ बारह हेक्टेयर जमीन तीन चार गांव की मिलकर सरकार एक्वायर कर रही है और सरकार ने किसी प्रकार की कोई सहमति किसान से नहीं ली है, ना किसी सरकारी अधिकारी ने किसान से संपर्क करा है और कौड़ियों के दाम सरकार खरीदना चाहती है। हमारे क्षेत्र में पाँच से सात हजार रुपये स्क्वायर फीट के प्लाट बिकते हैं, जबकि हमारी ज़मीन पचास रुपये स्क्वायर फीट में सरकार एक्वायर करना चाहती है। इसमें हम किसानों की पूर्णतः सहमति है एवं हम ज़मीन देना नहीं चाहते हैं। कोई सरकार का नाम नुमाइंदा हमारे यहाँ सहमति के लिए आया नहीं है, आज तक भी नहीं आया है और पूरे मतलब कि तानाशाही करके सरकार किसानों से ज़मीन छीनना चाहती है। सरकार चाहे तो हम सब किसानों को गोली मार के हमारी ज़मीन ले सकती है। हम मरने के लिए तैयार है, हमारी ज़मीन देने के लिए तैयार नहीं है।
कानून की प्रक्रिया
कानून की जितनी भी प्रक्रिया इन्होंने करी है पूरी तरह फ्रॉड तरीके से करी है। कोई भी मतलब एक भी नियम का इन्होंने जो अधिग्रहण कानून है उसका पालन नहीं करा है। हाई कोर्ट में हमने जो केस करा था उसमें भी इन्होंने फ्रॉड करके हमारी रिट पिटीशन जो है लगी हुई थी, उसके बावजूद इन्होंने अवार्ड कर दिया है।
और हमको मतलब पूर्ण तरीके से ये हमको आत्महत्या करने पर मजबूर कर रही है सरकार।
इस बार चुनाव में क्या करेंगे आप?
चुनाव में हमने एक ही हमारा निर्णय है समस्त किसानों का, और मैं पूरे मध्य प्रदेश के किसानों से आह्वान करना चाहता हूं कि चुनाव का पूर्ण तरीके से बहिष्कार करें। नेता कोई भी हो, किसानों की नहीं सुनता है। विगत एक साल से हमने हर नेता से संपर्क करने की कोशिश करी है, पर किसी नेता ने हमारी नहीं सुनी है। अंग्रेजों की तरह, कुत्तों की तरह भगा दिया जाता है किसानों को हर ऑफिस में से, और स्थानीय नेताओं ने पूरी चालबाजी करके हमारी आवासीय भूमि को लॉजिस्टिक पार्क में करके अधिग्रहण करने की कोशिश करी है और उनकी औद्योगिक जमीन को उन्होंने M P I D C के अधिकारी से अधिकारियों से मिलके आवास में करा के डेढ़ सौ दो सौ बीघा की जमीन में टी एन सी डाइवर्जन करा के रोड डाल के और बेच रहे वो प्लाट बना के स्क्वायर फीट पे, और हमारी स्क्वायर फीट की जमीन को इन्होंने उद्योग में डाल के एक्वायर करवा रहे हैं। हम पूर्ण रूप से चुनाव का बहिष्कार करते हैं।
आपका नाम बता दो।
अशोक रघुवंशी।
ठीक।
और कितनी ज़मीन आप लोगों की अधिग्रहित की जा रही है?
सबसे पहले तो हमारे गांव, हमारे आसपास के गांव और देश के सभी किसानों को मेरा अभिवादन। हमारे साथ में और देश के कई किसानों पर अत्याचार और अन्याय किया जा रहा है। एक पक्षीय अधिग्रहण सरकारें लगातार कर रही है और हम किसान उसका विरोध कर रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि कानून में जो भी कार्यवाहियाँ की जाए वो पारदर्शी रहे और हमें सुनने का मौका दिया जाए, जो कि नहीं दिया जाता है। और हम ये चाहते हैं कि समस्त किसान जो देश भर के हैं या सरकारें जिन्हें सुनाई देना बंद हो चुका है, वो यह बात ध्यान से सुन लें कि हम किसान हैं, किसी से भी भीख नहीं मांग रहे हैं। हमें अगर भूमिहीन किया जाएगा तो हम उसका पुरजोर विरोध करेंगे और इस विरोध करने के लिए हमें किसी भी सीमा तक जाना पड़ेगा तो हम उसके लिए तैयार हैं।
कितनी हेक्टेयर जमीन जा रही है आपकी?
अच्छा, आ कितने हेक्टेयर जमीन जा रही है और कितने किसान इससे प्रभावित हो रहे हैं?
हमारे यहाँ पर अभी मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब के लिए लगभग लगभग सौ हेक्टेयर ज़मीनों का अधिग्रहण किया जा रहा है, जिसमें गांव जामोदी की लगभग लगभग साठ से सत्तर हेक्टेयर ज़मीन ले रहे हैं। गांव खेड़ा उसकी तेईस चौबीस हेक्टेयर ज़मीन खरीदी जा रही है एवं साथ ही साथ गांव सागौर जहां के किसानों की तीन हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किया जा रहा है।
शासन कितना मुआवजा देने के लिए तैयार है और आप क्या, आपकी मांग क्या है?
हमारी तो यह मांग है कि हमें हमारी ज़मीनें देना ही नहीं है। हम ये चाहते हैं कि इतनी उपजाऊ भूमि हम बेचना ही नहीं चाहते।
ठीक है।
हम हमारी ज़मीन पर हम हमारा खेती किसानी करना चाह रहे हैं। हमें ज़मीन बेचने की हमारी कोई इच्छा नहीं है।
ठीक है, आपका नाम बता दो।
मेरा नाम है दिलीप राव खरात, मैं गांव जामोदी का कृषक हूं।
धन्यवाद। बताइए, आज काफ़ी किसान धरने पे बैठे हैं और आपकी आप लोगों की क्या मांगे हैं?
हमारी ये मांग है कि जो शासन द्वारा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब में जो ज़मीन अधिग्रहण की गई है उसमें पूर्ण रूप से जो प्रक्रिया का पालन किया जाना था वो नहीं किया गया है। किसानों के साथ बहुत बड़ा छलावा किया शासन ने।
अच्छा, किस प्रकार का?
शासन द्वारा वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह के बाद जब नया अधिनियम बनाया, भूमि अधिग्रहण अधिनियम, उचित पारदर्शिता का जो अधिनियम बनाया था दो हज़ार तेरह में, उस अधिनियम में किसी प्रकार की कोई पारदर्शिता नहीं गई नहीं की गई और किसानों की केवल जमीन हड़पने के लिए किसानों के साथ एक इस प्रकार का छलावा किया है कि यहाँ की जो गाइडलाइन वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह से जो बढ़ानी थी वो गाइडलाइन आज तक नहीं बढ़ाई गई और उल्टी दो हज़ार अठारह उन्नीस में उस गाइडलाइन को कम कर दिया गया।
आ,
अब क्या मांगे आपकी?
हमारी ये मांग है कि वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह में महू नीमच मार्ग की जो गाइडलाइन थी वो एक करोड़ सत्तर लाख रुपए पर हेक्टेयर की थी और उसके बाद जो रोड से अंदर की गाइडलाइन थी वो एक करोड़ रुपए हेक्टेयर की थी। उसके बाद उस गाइडलाइन को निरंतर ये दो हज़ार अठारह उन्नीस तक लाए और अठारह उन्नीस के बाद उसी गाइडलाइन को रोड पे की गाइडलाइन को एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए पर हेक्टेयर कर दिया गया और रोड से अंदर की गाइडलाइन को अस्सी लाख रुपए मात्र हेक्टेयर कर दिया गया।
तो अभी आप लोगों को कुछ नोटिस भी हुए हैं?
नोटिस आए हैं लेकिन किसी भी किसानों ने नोटिस लेने से साफ इनकार कर दिया है।
अच्छा, आप लोगों की मांगे अगर मानी नहीं जाती है जिस मांग के लिए आप बैठे हैं, तो अगला स्टेप क्या होगा आप लोगों की तरफ?
अगला स्टेप ये होगा, धरना प्रदर्शन करेंगे, नहीं होगा शासन को ऐसे कोई फ्री फोकट में जमीन नहीं देंगे। आज छत्तीस लाख रुपए बिके, पैंतीस लाख रुपए में जमीन, एक जमीन का टुकड़ा, एक प्लाट नहीं मिलता अगर आप लेने जाओ तो, और उस, उस भाव में एक बीघे जमीन जा रही किसानों की।
अच्छा, कुछ किसान यहाँ पे नारे लगाए थे, चु, चुनाव का बहिष्कार करने की बात कर रहे थे, इस विषय पे क्या सोचते हैं आप?
बिल्कुल यहाँ ना तो कोई इस क्षेत्र में ना तो कोई राजनेता ध्यान देता है, ना कोई इनकी जो भी योजनाएं बनती शासन स्तर के ऊपर बैठ के बना लेते हैं। उसके बाद में जिनको जो समझ में आता है वो योजनाएं यहाँ लागू कर देते हैं। किसानों के साथ आखिर अन्याय अत्याचार कब तक होगा इस प्रकार का?
ठीक है, आपका नाम बता दें।
राजेश चौधरी, कृषक सागौर।
धन्यवाद।
है, किस लिए आंदोलन कर रहे हैं आप और क्या कारण है?
जी, हमारे किसान भाइयों की ज़मीन है, हम एक इंच भी ज़मीन नहीं देंगे, चाहे हम जान दे देंगे, पर ज़मीन नहीं देंगे। उद्योगपति लोग अपने फायदे के लिए किसानों का गला काट रहे हैं, तो हम ज़मीन बिल्कुल नहीं देंगे।
हमारी उपजाऊ जमीन है और
उपजाऊ जमीन है और संचित जमीन है, और हम हमारा हक है, हमारा अधिकार है, इससे हम ये ज़मीन नहीं देंगे, चाहे हमारी जान चले जाए पर ज़मीन नहीं देंगे।
अभी आप लोग नारों में बता रहे थे कि विधानसभा चुनाव का विरोध करेंगे, क्या मामला है?
हाँ, बहिष्कार करेंगे, विधानसभा चुनाव का भी बहिष्कार करेंगे हम।
आपका नाम बता दीजिए।
कविता माने।
विरोध प्रदर्शन में बड़ी संख्या में महिलाएं भी पुरुषों के साथ हाथों में तख्तियां लेकर जमीन अधिग्रहण का विरोध करती नजर आई है। पीथमपुर से अमित अतुलकर की रिपोर्ट।